फिर जो यहाँ पर जो लगा हुआ था charging section का जो मॉसफेट लगा हुआ था वो dual Mosfet लगा हुआ था। तो ये पूरी तरीके से यहाँ पे बर्न हो रखा है, तो मैंने किसी तरीके से इसको रिमूव करके इसको अच्छे से क्लीन किया है। तो यहाँ का जो ट्रैक है, ये ट्रैक टोटल के टोटल यहाँ पे शॉर्ट हो रखे हैं। Hi dear student, Multitech Institute में आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम अपने लैपटॉप के लैब में हैं और आज मैं इस बोर्ड के बारे में, एक बोर्ड हमारे पास आया है जिसमें कई सारे प्रॉब्लम था जिसके हमने यहाँ पर देखा है और इसे प्रॉब्लम को सॉल्व किया है। तो उन सारे चीज़ों को मैं आप लोगों के बीच इस चीज़ को डिस्कस करूँगा और किस टाइप का इसमें प्रॉब्लम था, क्योंकि ये हमारे पास जो बोर्ड है L A D zero seven two P का, तो इसके अंदर जो बोर्ड था ये आया था मेरे पास डेड कंडीशन में और इसमें कई सारी चीज़ की दिक्कत थी। जैसा पहला अगर मैं इसको देखूं तो Charging आईसी इस बोर्ड में नहीं था काफ़ी, उसको क्योंकि बर्न हो रखा था तो किसी ने इसको रिमूव किया था। और then उसके बाद हम बात करें तो यहाँ पे charging section का जो मॉसफेट है वो पूरी तरीके से क्या हो रखा था, जला हुआ था, जिसको आज मैं बताऊंगा कि इस ट्रैक में मॉसफेट तो एक्चुअली फिट नहीं हो सकता है, फिर भी मैं आपको charging section इसका वर्किंग करके दिखाऊंगा और किस तरीके से इसका जुगाड़ कर सकते हैं वो चीज़ें मैं आप लोगों को आज मैं बताऊंगा। क्योंकि इसमें जो था, एक तो पहला नंबर की कॉमन पॉइंट पे 19 वोल्ट की सप्लाई नहीं बन रहा था, जिसमें रीज़न का दिक्कत था और कई सारे इसमें वोल्टेज डिवाइडर एसी डिटेक्ट के लिए जो लगा होता है उसका आर वन भी रिमूव किया गया था, जिससे कि आईसी को सप्लाई इनेबल नहीं मिल रहा था, जिस वजह से आपको ये बोर्ड में भी दिक्कत आ रही थी। तो ये सारे चीज़ को मैंने ओके तो कर दिया, बट लेकिन charging section को मैं आपको दिखाता हूँ कि ये पूरी तरीके से बर्न हो रखा है तो कैसे रिपेयर करते हैं, चलिए देखते हैं। तो जैसे कि देख रहे हैं कि यहाँ पर जो यहाँ पर जो लगा हुआ था charging section का जो मॉसफेट लगा हुआ था वो dual Mosfet लगा हुआ था। तो ये पूरी तरीके से यहाँ पे बर्न हो रखा है, तो मैंने किसी तरीके से इसको रिमूव करके इसको अच्छे से क्लीन किया है। तो यहाँ का जो ट्रैक है, ये ट्रैक टोटल के टोटल यहाँ पे शॉर्ट हो रखे हैं। तो मैंने इसको काट के खैर इसको रिमूव तो कर दिया है, शॉर्टिंग तो यहाँ से मैंने हटा दिया है, इसमें शॉर्टिंग तो नहीं है। ये बोर्ड क्या हो रखा है कि अब मैंने ऑन तो कर दिया है इस बोर्ड को, लेकिन बोर्ड में charging section की दिक्कत है। तो इस केस में अब सिंपल सी बात है, कोई यूजर है तो उसको Charging भी चाहिए लैपटॉप में, तो ये Charging का इसमें दिक्कत है। तो इस Charging का प्रॉब्लम जो है इसको किस तरीके से रिजॉल्व करेंगे, तो देखिए यहाँ पर जो एक dual Mosfet का मैंने यहाँ पे एक जो तैयार किया है, इस पे एक jumper लगा के मैंने इस सर्किट को बनाया है, जो क्योंकि इस जगह पे ये फिट तो नहीं हो पाएगा, तो मैं इसको क्या करूंगा, jumper लगा करके इस सर्किट को मैं ओके करूंगा।
जो कि यहाँ पर देख पा रहे हैं कि इस तरीके से हमारे पास ये मॉसफेट पे मैंने jumper लगाया है, तो एक तरीके से ये मकरे के जैसा लग रहा होगा आप लोगों को। और मैं इसको इसी बोर्ड में वर्किंग करके दिखाऊंगा और बैटरी चार्ज भी होगा। ये सारा चीजें मैं भी प्रैक्टिकली आपको करके दिखाऊंगा। जैसे कि यहाँ पर देखें तो charging section जो होता है हमारा कुछ इस तरीके से, इसमें दस पिन का मॉसफेट लगा हुआ है और इसमें जो मैं देख पा रहा हूं कि इस बोर्ड में क्या दिक्कत है, तो एक तो ये हो गया टोटल, इसमें जो बाहर के साइड दिखता है वो एट पिन दिखता है आपको, और अंदर इसके कितने पिन होते हैं, दो पिन होता है। दो पिन में जैसे कि एक नंबर पिन, दो नंबर, तीन नंबर और ये चार, पाँच, छः, सात और आठ, और ये पिन होता है नौ और ये होता है दस, जो कि इसका नौ नंबर पिन पूरी तरीके से डैमेज है, ठीक है। और यहाँ पर देखा जाए तो एक नंबर पिन इसका ठीक है और चार पाँच ये भी पिन ठीक है और ये भी पिन ठीक है। बाकी इधर का जो पिन है वो सारे के सारे क्या हो रखे हैं, डैमेज हो रखे हैं। तो मैंने क्या कर रखा है कि यहाँ पे सिंपल सी बात है, ये आठ नंबर पिन है यानी एस टू, दूसरा मॉसफेट का जी टू है और ये आपका है एस टू, यानी ये पिन तो हम ग्राउंड से jumper कर देंगे और ये वाला पिन डायरेक्टली हम आईसी से jumper कर देंगे और इसका ट्रैक तो है तो हम इसी पिन पे क्या करेंगे, jumper कर देंगे और इसको 19 वोल्ट से jumper कर देंगे हम, और हमारा काम क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। इसी तरीके से इसमें भी मॉसफेट के अंदर होता है डी वन, एस वन और जी टू, तो टोटल इसमें चार ही पिन तो चाहिए ना हमें। पहला एक आउटपुट के लिए चाहिए, एक इनपुट के लिए चाहिए, दो गेट के लिए चाहिए और एक ग्राउंड चाहिए। तो ये सारा चीजें मैंने यहाँ पर तैयार कर रखा है jumper मार के। तो और इसमें क्या करना है, आपको jumper करना है। तो सबसे पहले आपको ये देखना होगा कि इसमें हमें ये पता है इस वाले पिन में हमारा डी टू है, ये ये सॉरी डी वन है और ये आपका जी वन है और ये आपका जो है ये नौ नंबर पिन है यानी आउटपुट का है, और ये वाला जो पिन है वो ग्राउंड के लिए हमने तैयार किया है। तो इस तरीके से इसमें देखेंगे ये वाला हमारा ग्राउंड है। तो अब देखते हैं ये हमारा हो गया इनपुट का। तो इनपुट वाले पे हमें क्या करना है, 19 वोल्ट पे jumper कर देना है। इसके इसके 19 वोल्ट पे आपको क्या करना है, jumper कर देना है। तो ये हमारा इनपुट है। तो सिंपल सी बात है कि यहाँ पर देखिए हर एक सेक्शन में इन होने से पहले एक कॉइल लगा होता है। क्या लगा होता है, कॉइल लगा होता है। तो इस कॉइल पे 19 वोल्ट की सप्लाई आना चाहिए, जो कि इस कॉइल से ये चीजें हमारा क्या है, अटैच होता है। तो सीधा मैं इस capacitor पे jumper लगा दूंगा। किस पे लगा दूंगा, capacitor पे jumper कर दूंगा और हमारा काम क्या हो जाएगा, हो जाएगा यहाँ पर पहला नंबर। और उसके बाद यहाँ पर देखेंगे मॉसफेट का एक नंबर पिन का इंडिकेशन यहाँ पर देखिए, एक नंबर पिन का डॉट बना हुआ, एक नंबर इधर का ये पिन क्या है हमारा, ठीक है। तो ये हमारा ड्रेन हो गया। तो ये सिंपल सी बात है कि ड्रेन डी वन है तो इसके capacitor पे हम क्यों ना jumper कर लें, या आप इस ट्रैक से सीधा इस पे रख करके एक दो नंबर पे इस पे बीप करा सकते हैं, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर पिन और ये दस नंबर पिन बीप कर रहा है आपस में, ये क्योंकि ड्रेन है। तो यहाँ पे 19 वोल्ट है, इसका मतलब यहाँ से हम इसको jumper कर देंगे, एक पिन गेट पे कर देंगे। तो देखते हैं तो थोड़ा सा हम पेस्ट का यूज करेंगे और इस पर हल्का सा पेस्ट लगा देंगे जिससे कि हम इजी तरीके से जंपर कर पाए। ये देखिए ये हमारा मॉसफेट है, तो ये हमारा क्या है, दो नंबर पिन, तीन नंबर पिन, मैंने एक में जोड़ रखा है। तो इसको मैं ड्रेन पे क्या करूंगा, इसको जंपर करूंगा। तो इजी तरीके से यहाँ पर इसको क्या करेंगे, नौ नंबर एक नंबर पिन पे इसको जंपर कर देंगे। यहाँ पे ये लगा दिया हमने। उसके बाद यहाँ से ये देखना पड़ेगा कि आउटपुट का कौन सा है। यहाँ से देखिए हमने ये आउटपुट का बनाया है, ये वाला आउटपुट का है, और आउटपुट में सीधा इसके कॉइल पे जंपर कर देते हैं। इसके सीधा क्या करेंगे, कॉइल पे जंपर कर देंगे, जिससे कि इसको आउटपुट यहाँ से मिल जाएगा।
जंपर कर देंगे।
तो इनपुट वाले पॉइंट पे ही लगाइएगा, क्योंकि एक साइड तो इसका फ्रिक्वेंसी होता है, आउटपुट पे लगाएंगे। और एक पिन को यहाँ पे मैंने बॉडी को यहाँ पे स्क्रैच कर लिया था, और इसी पे क्या करते हैं, इसको पहले चेक करते हैं कि ग्राउंड है या नहीं है। तो इसको एक ग्राउंड भी हमें देखना पड़ेगा, एक ग्राउंड भी देना पड़ेगा। तो मैं यहीं से सीधा ग्राउंड दे देता हूँ, या इस capacitor को इस साइड से भी आप ग्राउंड दे सकते हैं। तो जहाँ पे आपको ठीक लगे उस तरीके से आप कर सकते हैं। और इसको मैं एक साइड से ग्राउंड के लिए यहाँ पे मैंने थोड़ा सा स्क्रैच कर दिया है, और इसको यहाँ पे जंपर कर देंगे। बाकी आपका बच गया यहाँ पर एक ट्रैक और जो जिसका है एस टू का गेट, यानी पहला दूसरा मॉसफेट जो है उसका गेट, यानी आठ नंबर पिन का जो जंपर है, जो कि आठ नंबर पिन के पास तो कोई ट्रैक है नहीं, ये पूरी तरीके से बर्न हो रखा है, तो हमें कोई और देखना पड़ेगा जुगाड़। और यहाँ पे जैसे कि स्मैटिक है हमारे पास, तो इसके अंदर मैं दिखाता हूँ स्मैटिक के अंदर जो कि हमारे पास यहाँ देखिए ये जी टू है, ये charging section है हमारा। कौन सा है? Charging section, जो ये बर्न हो रखा था। आठ नंबर पिन को सीधा जंपर कितने नंबर पिन से कर देना है, पंद्रह नंबर, क्योंकि बीच में कोई रजिस्टर ना कोई capacitor लगा हुआ है, तो डायरेक्टली हम क्या करेंगे यहाँ पे पंद्रह नंबर पिन पे जंपर कर देंगे। ये हमने कनेक्शन कर दिया है, ये भी कनेक्शन कर दिया है, ये भी कनेक्शन कर दिया है, और ये भी कनेक्शन हमने कर दिया है। तो बच गया हमारा एक कनेक्शन, जो कितने नंबर पिन पे करना है, पंद्रह नंबर पिन पे, यानी इस पे आईसी के पिन पे ही जंपर हमें करना पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं। तो इसमें मैं बताऊंगा किस तरीके से आप जंपर करेंगे। तो इसके आठ नंबर पिन को थोड़ा सा स्क्रैच कर लेना पड़ेगा, जिससे कि आईसी के सीधे पिन पे हम जंपर कर देंगे। तो अब यहाँ से थोड़ा सा इसको प्यार से एडजस्ट करना पड़ेगा, नहीं तो ये वायर ब्रेक हो जाएगा तो दिक्कत होगा। बाद में उसको ग्लू लगा के हम अच्छे से फिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे एक नंबर पिन है, तो एक, एक दो तीन चार पाँच, पाँच दस और पंद्रह, यानी इस कॉर्नर पे हमें जंपर करना है।
और इस कॉर्नर पे इसको लेके चलेंगे। हम ट्यूज़र ले लेते हैं, ट्यूज़र के थ्रू अच्छे से हमारा काम हो जाएगा। इस ट्यूज़र से बिल्कुल प्यार से इसको हम उस पिन के ऊपर लेके जाएंगे और उस पिन पे इसको क्या करना है, अच्छे से jumper कर देना। तो यहाँ से हो गया पाँच पाँच दस और पाँच पंद्रह, यानी इसके लास्ट वाले पिन पे। और इसको बिल्कुल ध्यान से करना होगा क्योंकि अगर एक दूसरे पिन पे शॉर्ट हो जाएगा तो आईसी भी आपका ख़राब हो सकता है। तो इस तरीके से इस पर jumper तो हो गया हमारा। थोड़ा सा इस पर पेस्ट लगा के और अच्छे से कर देंगे जिससे कि कोई दिक्कत बाद में ना हो। ये फिक्स हो गया यहाँ पे। इस तरीके से हमने इसको फिट कर दिया है और इसको मैं साइड में लगा देता हूँ। फिर लास्ट में इस पर ग्लू डाल देंगे जिससे कि ये कोई दिक्कत ना करे। ठीक है, अब इसको मैं चेक करके दिखाता हूँ आपको कि ये वर्किंग में है या नहीं है, क्योंकि हमने इसको हवा में लगाया है इसके सारे मॉस्फेट को। और इसको मैं यहाँ से कनेक्ट करता हूँ तो यहाँ पर देख पा रहे हैं कि अब मैं Charging के कनेक्टर पे अगर दिखाऊं तो इस पर क्या वोल्टेज बन रहा है। तो, तो ये ग्राउंड है और ये पॉजिटिव है, थ्री वोल्ट के अप्रॉक्स बन रहा है, तो यानी ये सेक्शन काम करेगा हंड्रेड परसेंट। और ये हमारा बैटरी है। तो जिस तरीके से देख रहे हैं इसमें व्हाइट कलर का लाइट जल रहा है, तो Charging जब इसमें कनेक्ट हो जाएगा तो इसमें ऑटोमेटिक ऑरेंज या रेड कलर की लाइट हो जाएगा। ये देखो Charging कनेक्ट हो चुका है और बैटरी चार्ज होना भी क्या हो गया है, स्टार्ट हो गया। अब इस पर वोल्टेज देखेंगे क्या है, तो यहाँ पे सोलह वोल्ट के आसपास आ रहा है, सिक्सटीन वोल्ट आ रहा है, क्योंकि ये बैटरी दस वोल्ट का है, सिक्सटीन वोल्ट आ रहा है, यानी बैटरी क्या हो रहा है हमारा, चार्ज हो रहा है। अगर इसको मैं रिमूव करता हूँ तो अभी बैटरी का वोल्टेज कितना है, और मैं दिखा रहा हूँ टू वोल्ट के अप्रॉक्स है, यहाँ पे टू पॉइंट फाइव वोल्ट है। यानी Charging कनेक्ट करते हैं, अगर बैटरी से एक या दो वोल्ट ज़्यादा आपको मिलता है तो यानी बैटरी क्या है उस केस में चार्ज कर रहा है। ये देख रहे हैं यहाँ पे Charging उठा लिया यहाँ पे और बैटरी चार्ज होना क्या हो गया, यहाँ पर स्टार्ट हो गया। तो इस तरीके से अगर आपके पास अगर charging section इस तरीके से अगर वर्न हो रखा है तो आप उस सर्किट को इस तरीके से जुगाड़ करके आप बना सकते हैं और इसको अच्छे से आप एडजस्ट कर सकते हैं। एडजस्ट करके इस सर्किट को पूरी तरीके से कंप्लीट कर सकते हैं कि क्योंकि ये सब चीज़ें कोई बड़ी चीज़ें नहीं है, बहुत आसानी से इस चीज़ों को आप ट्रैक को बना सकते हैं कि कोई भी सर्किट इस तरीके से बर्न हो रखा है तो उस सर्किट का आप एक अल्टरनेट ऑप्शन निकाल सकते हैं कि किस तरीके से सर्किट वर्क करेगा। तो हमने भी वो जस्ट वही चीज़ें किया, जो बोर्ड पे सर्किट लगा हुआ था वो बर्न हो रखा था, तो उसी चीज़ों को हमने क्या किया, यहाँ पे एक अल्टरनेट सर्किट हमने तैयार किया jumper के थ्रू और इसको हमने कंप्लीट कर दिया। तो इसी तरीके से आपको हर एक टॉपिक के बारे में बताया जाता है, पूरी डिटेल में बताया जाता है कि कोई सर्किट बर्न हो जाए तो उस सर्किट को किस तरीके से आप ओके करेंगे और वो किस तरीके से वर्क करता है, एक एक चीज के बारे में आपको एक्सप्लेन किया जाता है। और then अगर कोई भी आपको कोर्स करना है हमारे यहाँ से multitech के अंदर से, तो यहाँ पर हमारे पास अलग-अलग टाइप के कोर्सेस होते हैं, जैसे कि laptop repairing, desktop repairing, CCTV, printer, LED TV, AC fridge और आपके पास ई व्हीकल्स, इन सारे कोर्स के आपके पास यहाँ पर अवेलेबल हैं। अगर कोई भी कोर्स करना हो तो हमारे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। और देन वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। Thank you so much.